हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं two of pentacles and holding together. और देखिए होल्डिंग टुगेदर का कार्ड चीज़ों के, लोगों के इकट्ठे होने की बात करता है। और देखिए इस कार्ड में भी कहीं यूनियन लिखा हुआ है, टीम वर्क एंड पार्टिसिपेशन लिखा हुआ है। तो देखिए इन जनरल या फिर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी चीज़ें बिखरी हुई थी, कहीं you know मैं कहूँगी कि अलग-अलग थी, वही कहीं इस वीक इकट्ठी होती हुई दिख रही हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे थे और अगेन मैं कहूँगी बिट्स एंड पीसेस में आप काम कर रहे थे और इस वीक उन्हीं बिट्स एंड पीसेस को आप इकट्ठा करके, कंबाइन करके एक you know solid चीज़ बनाते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि भाई आपकी टीम में हर इंसान के डिफरेंट डिफरेंट व्यूज़ थे और कहीं वो मैच नहीं कर रहे थे और इस वीक सब लोग एक कॉमन व्यू पॉइंट पे एग्री करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा इन नटशेल होल्डिंग टुगेदर का कार्ड इकट्ठे आने की बात करता है, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन करके एक सॉलिड चीज़ के बनने की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी कि यूनियन की बात करता है, टीम वर्क और पार्टिसिपेशन की भी बात करता है। और देखिए सरफेस लेवल के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जी सरफेस लेवल पे आपके प्रोफेशनल फ्रंट में स्पेसिफिकली रहती हुई दिख रही हैं। आप एक से ज़्यादा काम कर रहे हैं, एक से ज़्यादा चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं और इन्हीं चीज़ों को कहीं बैलेंस कर रहे हैं। थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है लेकिन फिर भी आप बैलेंस कर पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगेन दो लोगों को या दो चीज़ों को आप बैलेंस कर रहे हैं। यहाँ पर भी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए पर्सनल प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है जिसमें एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं, ला रहे हैं। कुछ लोगों के लिए दो प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए दो काम हो सकते हैं। अगेन देखिए एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं और फिर से मैं कहूँगी अप एंड डाउन एनर्जीज रह रही हैं। किसी दिन आप बहुत ग्रेट फील कर रहे हैं, किसी दिन आप इतना ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the fool reverse and completion. और देखिए कंप्लीशन का कार्ड कहीं सक्सेस की बात करता है, फाइनल अटेनमेंट की बात करता है, कहीं बहुत एक हैप्पी, कहीं बहुत एक जॉयस एनर्जीज़ की बात करता है। और देखिए इस कार्ड की एनर्जीज़ को अगर मैं समझाऊं तो जैसे होता है ना कि जब कोई इंसान रेस में पार्टिसिपेट करता है तो रेस से पहले बहुत प्रैक्टिस करता है और जब वो रेस में होता है तब उसके सामने सिर्फ और सिर्फ फिनिश लाइन होती है और उसको कुछ भी और दिखाई नहीं देता। उसको लगता है कि कब वो सबसे पहले उस फिनिश लाइन को टच करे और जब वो ऐसा कर लेता है तो उसकी खुशी के, उसकी हैप्पीनेस का कोई ठिकाना नहीं होता है। और देखिए ऐसा ही आप इस कार्ड में भी देख पा रहे होंगे। यहाँ पर ये एक रस्सी है और इस इंसान ने भी जैसे रेस में पार्टिसिपेट करा हो, ये फर्स्ट आ गया हो और कहीं इसको वो सक्सेस, वो विक्ट्री मिली हो। तो देखिए नटशेल में, पर्सनल फ्रंट में जिस भी चीज़ को लेकर आप बहुत टाइम से एफर्ट कर रहे थे, बहुत टाइम से काम कर रहे थे, उसी से ही रिलेटेड एक सक्सेस, एक विक्ट्री मिलती हुई दिख रही है। उसी से ही रिलेटेड आपको ऐसे लग सकता है कि फाइनली you know आपको ये चीज़ मिल गई है। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए फुल रिवर्स का कार्ड कह रहा है कि इस सक्सेस को लेकर, इस अचीवमेंट को लेकर या फिर अदरवाइज भी आप चीज़ों को लेकर थोड़े से केयरलेस हो रहे हैं, थोड़े से आप केयर फ्री हो रहे हैं और आप बहुत इमेच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। आप कुछ अनकैलकुलेटेड या फिर बिना सोचे समझे रिस्क भी लेते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा कैंसेरियंस आप पाएँ तो इस चीज़ को आप ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। देखिए एक चाइल्डिश बिहेवियर होना बहुत अच्छी बात होती है, कहीं एक इनोसेंस के साथ चीज़ों को डील करना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन अगर इन the process हम चीज़ों को लेके इमेच्योर हो रहे हैं तो हमें ज़रूर चेक करके करेक्ट करना चाहिए। केयरफ्री एनर्जीज़ बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन इन the process हम केयरलेस हो रहे हैं, हम इमेच्योर रिस्क ले रहे हैं तो ज़रूर हमें चेक करके करेक्ट करना चाहिए। और फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें, अदरवाइज़ कंप्लीशन का कार्ड बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करता है। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए एस्केपिस्ट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है come home to yourself. और देखिए इस कार्ड की एनर्जी ज़्यादा फूल के कार्ड के साथ मैच करती हुई दिख रही हैं। कहीं ये कार्ड भी कहता है कि छोटे-मोटे जो इश्यूज़ रह रहे हैं, कहीं आप उनको अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं या फिर आप किसी चीज़ से या इन जनरल ही एस्केप करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए कभी-कभी एस्केपिज्म वाली एनर्जीज ठीक होती हैं जहाँ पे हम you know लोगों को, चीज़ों को अवॉइड करें, लेकिन जब हम ओवरऑल ही ऐसी एनर्जीज़ में आ जाते हैं तो कहीं हम उन्हीं चीज़ों को बैक फ्रंट पे या फिर बैक सीट में बड़ा करते रहते हैं और ये चीज़ें एट टाइम्स इतनी बड़ी हो जाती हैं कि फिर हम उनको चाह के भी नहीं डील कर पाते हैं या फिर वो हमें परेशान करती हैं। और देखिए, मैं बहुत बारी आप लोगों से ये कोटेशन शेयर करती हूँ, अब तो आप लोगों को भी रट गया होगा, a stitch in time saves nine. जब छोटे मसले होते हैं, छोटे इश्यूज़ होते हैं, उनको हम वहीं पे ही करेक्ट कर लेते हैं तो कहीं वो बड़े मसले, बड़े इश्यूज़ हमारी लाइफ में नहीं लाते हैं। और यही कहीं इस कार्ड का मैसेज भी है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए टॉरस का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट एंड टर्कोइज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।